Hello friends, welcome back to my channel. आज हम सब बात करेंगे पीरियड mis hone par bhi pregnancy test negative kyu aati hai। फ्रेंड्स, हमारा रेगुलर पीरियड mis hone ke बावजूद भी हमारी यूरिन pregnancy test negative रहती है, ऐसा क्यों? तो अक्सर ऐसा होता है हमारे पीरियड्स रेगुलर रहते हैं और हमारा रेगुलर पीरियड mis hone ke बावजूद भी हमारे यूरिन pregnancy test negative रहती है और फिर हम कंफ्यूज हो जाते हैं, हमारे पीरियड रेगुलर थे फिर हम फिर भी यूरिन pregnancy test negative है, ऐसा क्यों? तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि यूरिन pregnancy test negative क्यों आती है। जब हमारा पीरियड रेगुलर रहता है, इसका मतलब है हमारा ovulation अच्छे से रेगुलरली हो रहा है, और जब हमारा पीरियड मिस हो जाता है, नहीं आता पीरियड, तो पहला रीजन हो सकता है कि हम कंसीव हो गए हैं, प्रेग्नेंट हो गए हैं और हम यूरिन pregnancy test यूपीटी की जांच करवाते हैं। आप खुद से करते हैं या हॉस्पिटल से करवाते हैं, तो प्रेगनेंसी का जांच करने के बिल्कुल आसान तरीका होता है यूरिन प्रेगनेंसी किट जो आता है। ये यूरिन प्रेगनेंसी किट हमें आसानी से मेडिकल शॉप से मिल जाती है, लेकिन हमारी एक आदत रहती है, हम यूरिन प्रेगनेंसी किट घर में रखते हैं और हम भूल जाते हैं कि हमने कब ख़रीदा है। कभी ऐसा भी होता है हमारा यूरिन प्रेगनेंसी किट एक्सपायर कर चुकी होती है और हम जब एक्सपायरी डेट ना चेक करके डायरेक्ट घर पे ही रहता है, इसके कारण यूरिन टेस्ट कर लेते हैं और हमारी टेस्ट negative आती है। प्रेग्नेंट होने के बावजूद वो टेस्ट negative नज़र आते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि प्रेगनेंसी जांच करने का हमें बहुत जल्दबाजी होती है, इसलिए बहुत ही जल्दी हम ये यूरिन pregnancy test करवाते हैं और ये रिजल्ट negative आ जाता है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है हमारे पीरियड्स रेगुलर है लेकिन ovulation कभी-कभी डिले हो जाता है, डिले हो सकता है, यानी कि हमारा ovulation लेट होने के कारण हमारे pregnancy test लेट positive आ सकती है, लेट से Positive आती है कभी-कभी। इसलिए जब हमारे पीरियड्स रेगुलर रहते हैं, हम जल्दी में चेक करते हैं पीरियड mis hone के तीन चार दिन के अंदर ही, तीन चार दिन में तो हमें वेट करना है negative आने पे, तुरंत पीरियड्स लाने की दवाइयाँ नहीं लेनी है, हमको वेट करना है। हम एक हफ्ता वेट कर सकते हैं, रुक सकते हैं और दोबारा यूरिन pregnancy test कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसे भी हो सकता है हमारा यूरिन प्रेगनेंसी किट है वो ख़राब हो सकता है और जब हम यूरिन जांच के लिए उसमें डालते हैं यूरिन तो एक भी लाइन नज़र नहीं आती। इसका मतलब है हम Positive हो सकते हैं लेकिन किट ख़राब है, इनवैलिड बता रहा है, इनवैलिड है, इसलिए किट में दोनों लाइनें नहीं दिखाई दी।
अक्सर ऐसा होता है जब हमारा यूरिन प्रेगनेंसी किट नॉर्मल रहता है, किट अच्छा रहता है, लेकिन हम प्रेग्नेंट नहीं हैं तो टेस्ट करने पर एक लाइन ज़रूर दिखाई देनी चाहिए। यदि हम प्रेग्नेंट नहीं हैं तो और किट अच्छी है। जब दोनों लाइनें नहीं रहती, इसका मतलब है हमारा टेस्ट किट ख़राब है, किट में फॉल्टी है, हमें दूसरे किट का उपयोग करना है। कभी-कभी ऐसा भी होता है हमारे पीरियड मिस होते हैं और हम दिन भर का कोई भी यूरिन सैंपल जांच के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन दिन भर का जो यूरिन सैंपल रहता है कभी-कभी सही नहीं रहता और आपका टेस्ट नेगेटिव आती है। इसलिए हमें ये देखना है जब पीरियड मिस होने के बाद जब आप तुरंत यूरिन pregnancy test कर रहे हैं तो हमेशा आप जब सोकर उठ रहे हैं तो सुबह का पहला यूरिन सैंपल लेना है और यूरिन pregnancy test करनी है। कभी-कभी जब हम dieting करते हैं, हमें बहुत सारा stress रहता है, कभी कभी हम बहुत ज़्यादा exercise करके weightloss करते हैं या travelling या फिर हैवी एक्सर्शन के वजह से भी पीरियड हमारा रेगुलर होने के बावजूद भी हमारा ovulation मिस हो जाता है और हमारा पीरियड्स डिले हो जाता है। हमारा पीरियड जो है लेट से आता है। इन सारे कारणों से पीरियड लेट से आता है, टाइम पे नहीं आता, उस केस में भी यूरिन pregnancy test negative आती है। तो आज हमने इस वीडियो में जान लिया हमारे पीरियड्स रेगुलर होने के बावजूद टेस्ट pregnancy test kit में negative होने के रीज़न क्या-क्या हो सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई, ये जानकारी आपको हेल्पफुल लगी। आप ये सारे कारणों को जानेंगे तो आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे कि pregnancy test negative क्यों आ रही है। जैसे कि आपको हमेशा यूरिन सुबह का लेना है, ये सारी चीज़ों की ध्यान रखना है। धन्यवाद।